हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। प्यारे बच्चों, एक शानदार वैकेंसी आई है भारतीय डाक विभाग इंडिया पोस्ट ऑफिस के अंदर। आपको बता दूं कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक्स का आपने नाम सुना होगा, जिसे हम शॉर्ट में IPPB के नाम से जानते हैं। आपको बता दूं कि इसका जो कार्यालय है वो न्यू दिल्ली में है। दोस्तों, यह भर्ती डायरेक्ट जो है ग्रामीण डाक सेवक से और जो है IPP में एग्जीक्यूटिव के पद के लिए आई है। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट यहां पर निकला है। आपको बता दूं कि दोस्तों, भारत देश के अंदर यहाँ आप साफ साफ जो मतलब की बात है वही हम करेंगे, पूरा नोटिफिकेशन ना पढ़ेंगे। दोस्तों, यहाँ पर इन्होंने दे रखा है कि ऑल इंडिया टोटल 650 जो है बैंकिंग आउटलेट्स है IPP के। और बता दूं कि टोटल भारत देश के अंदर 1,55,015 जो है पोस्ट ऑफिस है। इन पोस्ट ऑफिस के अंदर काम करने वाले डाकिया और ग्रामीण डाक सेवकों की संख्या 3 लाख से अधिक है। तो यहाँ पर डाक विभाग का ही एक तरीके से स्रोत है, एक तरीके से अटैचमेंट है IPP का। आपको बता दूं कि अभी हाल ही में जैसे कि अमेजन प्राइवेट जो कंपनी है, कभी आपने अमेजन पर सामान मंगाया होगा ऑनलाइन, तो अमेजन ने भी अब कोलैबोरेशन भारतीय डाक विभाग के साथ कर लिया है। अमेजन के सामान की जो डिलीवरी है वह अब आने वाले टाइम में GDS एम्प्लॉय करने वाले हैं। कुछ 4-5 साल पहले की बात है, उसी तरह जो है IPP ने भी भारतीय डाक विभाग के साथ काम शुरू किया, कोलैबोरेशन किया, ठीक है। और आज ये एक तरीके से IPPB Indian post payment bank भारतीय डाक विभाग का एक हिस्सा हो चुका है। दोस्तों, IPP का मतलब होता है एक बैंक है, यहां पर आप अपना बैंक अकाउंट खोल सकते हैं। भारत सरकार की जितनी भी स्कीमें आती है उन स्कीमों का लाभ उठा सकते हैं। कम ब्याज की दर पर आप लोन ले सकते हैं। यहाँ पर विभिन्न प्रकार की बच्चियों के लिए योजनाएं आती है, FD वगैरह आप लोग करवा सकते हो। एक तरीके का ये बैंकिंग सेक्टर ही है। दोस्तों, IPPB यहां पर ले रहा है भारतीय डाक विभाग से GDS कर्मचारियों को और 344 कर्मचारियों को ये डायरेक्ट ले रहा है, बिना परीक्षा डायरेक्ट इनका सिलेक्शन होगा। और आगे चल के पूरी की पूरी डिटेल्स देखते हैं। वैसे आपको बता दूं कि भारतीय डाक विभाग में काम कर रहे GDS एम्प्लॉय जरूर फॉर्म अप्लाई करें। कंडीशंस क्या रहेगी आगे चल के बात करेंगे। आपको इसमें ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करना है और ऑनलाइन फॉर्म की जो डेट है वो 11 अक्टूबर से और 31 अक्टूबर तक है। तो इस डेट्स के भीतर भीतर आप लोग जो है इस वेबसाइट के माध्यम से आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म भर दीजिए। दोस्तों, डेट तो इन्होंने बता ही रखी है और बाकी दोस्तों आगे चल के हम बात करते हैं नंबर ऑफ टोटल वैकेंसीज की। तो यहाँ पर पद का नाम इन्होंने साफ साफ दे रखा है, एग्जीक्यूटिव का पद है। नंबर ऑफ वैकेंसीज 344 है, लेकिन ये बढ़ जाएगी। दोस्तों, यहां पर नंबर ऑफ वैकेंसीज सर्किल बार कितनी आई है देखिए। यहां पर अंडमान एंड निकोबार आइसलैंड के अंदर एक वैकेंसीज है, आंध्र प्रदेश के अंदर 8 वैकेंसीज है, अरुणाचल प्रदेश 5, असम के अंदर 16 वैकेंसीज है, बिहार के अंदर 20 वैकेंसी है। जैसे दोस्तों कभी आपने GDS का फॉर्म डाला है सर्किल बार, उसी तरह यहां पर सर्किल बार ये वैकेंसी निकाली गई है। छत्तीसगढ़ से 2 वैकेंसीज है। आपको बता दूं कि यहां पर चंडीगढ़ से 2 वैकेंसीज है, छत्तीसगढ़ से 15 है, दादरा एवं नागर हवेली से मात्र एक वैकेंसी है। दिल्ली की बात करें तो दिल्ली से दोस्तों 6 वैकेंसी है, गोवा से 1 है, गुजरात 29, हरियाणा 10 वैकेंसी, हिमाचल प्रदेश से 10 पोस्ट है, जम्मू एंड कश्मीर से 4 है, झारखंड से 14 वैकेंसीज है, कर्नाटका से 20 है, केरला से 4 है, लद्दाख से 1 है, मध्य प्रदेश से 20 वैकेंसी है, महाराष्ट्र से 19 है। टोटल आप दोस्तों देख सकते हो यहां पर सर्किल बार इन्होंने वैकेंसियों की जानकारी दे रखी है और आप खुद से भी नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेना। टेलीग्राम चैनल पर इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। 344 पदों पर यह भर्ती आई हुई है प्यारे साथियों। नेक्स्ट दोस्तों यहां जब हम नीचे स्क्रॉल करेंगे ऑफिशियली नोटिफिकेशन का, तो जॉब प्रोफाइल इन्होंने बता रखी है कि आप जब gds के पद से डायरेक्ट एग्जीक्यूटिव के पद पर नौकरी लोगे तो आपका क्या काम रहेगा, वो सब यहां पर इन्होंने जॉब प्रोफाइल बता रखी है। अभी वीडियो लंबा हो जाएगा इसलिए इस चीज पर चर्चा न करके आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। प्यारे साथियों, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पर थोड़ा आपको ध्यान देना होगा क्योंकि ये बड़ा ही महत्वपूर्ण है। आपको बता दूं कि एग्जीक्यूटिव के पद पर तो आप लोग नौकरी लोगे, लेकिन आयु आपकी 20 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए और 35 वर्ष से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। आपका 1/9/2024 से आयु की गणना होगी। एंड दोस्तों मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन के लिए इन्होंने बता रखा है कि आपके पास एक जो है ग्रेजुएशन वाली डिग्री होनी चाहिए रेगुलर। और ये कहीं ना कहीं आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि gds जो एम्प्लॉय होता है वो केवल 10वीं पास से नौकरी लगता है, लेकिन अगर कोई ऐसा एम्प्लॉय है जो 10वीं से तो फॉर्म भर ही रहा है लेकिन किसी ने ग्रेजुएशन किया है, जैसे अभी gds की भर्ती आई हुई है, बहुत सारे ऐसे एम्प्लॉय है, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, फ्रेशर बच्चे जो gds का फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं, उन्होंने डिग्री ले रखी है। तो दोस्तों मैं समझता हूं आज जब आप gds के पद पर नौकरी ले लेते हो तो आपके डिपार्टमेंट की इस तरीके की ये भर्तियां देखने को मिलेगी। साथियों gds की आयु सीमा 18 वर्ष होती है, तो इन्होंने साफ साफ यहां पर बता रखा है कि 20 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब है कि gds के पद पर मिनिमम एक्सपीरियंस होना चाहिए 2 साल का, यानी कि 2 साल की सर्विस आपको देनी होगी, तब जाकर कहीं ना कहीं इसमें आप लोग फॉर्म अप्लाई करोगे। दोस्तों सैलरी आप लोग देखिए, शानदार सैलरी इसमें रहने वाली है। gds की सैलरी तो मात्र 18,000 के अप्रोक्स है साथियों, बीपीएम की, एबीपीएम की 15,000 ही है, लेकिन यहां जब आप लोग नौकरी ले लेते हो तो 30,000 पर मंथ आपकी सैलरी हो जाएगी। इसके अलावा कोई भी अलाउंसेज वगैरह आपको नहीं मिलने वाले। नेक्स्ट दोस्तों यह होना चाहिए सिलेक्शन प्रोसेस। साथियों इसमें इन्होंने साफ साफ दे दिया है कि किसी भी प्रकार का कोई भी इसमें रिटन टेस्ट नहीं होगा, डायरेक्ट मेरिट बेस पर आप लोगों का सिलेक्शन होगा। तो दोस्तों ग्रेजुएशन में आपके कितने परसेंटेज है उससे फाइनली आपकी जो है मेरिट निकलेगी। और ये इन्होंने बता रखा है कि जैसे ग्रेजुएशन वाला बंदा है किसी की 60% है और दूसरा बंदा है ग्रेजुएशन वाला उसकी भी 60% है, सेम परसेंटेज अगर किसी की रह जाती है तो डेट ऑफ बर्थ से फिर सिलेक्शन होगा, जिसकी आयु ज्यादा होगी उसको कहीं ना कहीं आगे चल के इसमें मेरिट लिस्ट में नाम दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो बिना एग्जाम डायरेक्ट ये भर्ती है साथियों। एप्लीकेशन फीस दोस्तों इसमें 750 रुपए रहेगी, बाकी छूट इसमें नहीं है।
नेक्स्ट इन्होंने बता रखा है लीव, छुट्टियों के बारे में, छुट्टी किस प्रकार आपको मिलेगी, तो वो रूल 2020 के अकॉर्डिंग इसमें आपको सारा कुछ लीव वगैरह मिलेगा। बाकी दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर अदर टर्म्स एंड कंडीशंस के रिलेटेड इन्होंने बता रखा है GDS government by the guidelines, तो ये सब गाइडलाइंस आपको फॉलो करनी ही होगी कि यहाँ 2 साल सर्विस होनी चाहिए, रेगुलर, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपकी gds की जर्नी में। नेक्स्ट दोस्तों आपको यहाँ पर साफ साफ जो है वेबसाइट इन्होंने बता रखा है, आप लोग वेबसाइट पर विजिट कीजिए और फाइनली आप जो है फॉर्म अप्लाई कीजिए। नेक्स्ट यहाँ पर आप सर्किल बार जब लोग फॉर्म अप्लाई करोगे तो उस सर्किल के अंदर दोस्तों 344 वैकेंसी जो आई है वो आप अपना आउटलेट के अनुसार ये देख लीजिए कि डिवीजन वाइज ये भर्ती आई हुई है, तो जरूर आपको देखना चाहिए किस डिवीजन के अंदर सर्किल बार ये भर्ती आई हुई है। तो ये इसको आप जब डाउनलोड करोगे और तो ये आपको जानकारी मिल जाएगी, नोटिफिकेशन के अंदर ये सब दिया हुआ है। बाकी साथियों मैं समझता हूं कि इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड तो कर ही लेना और फॉर्म जरूर अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए और बिना परीक्षा डायरेक्ट भर्ती हो रही है, रेगुलर बेस पर हो रही है और 30,000 रुपए प्रति माह आपको मिलेगा। gds में क्या करोगे, gds की बजाय तो आप यहां जाइए, आपकी जिंदगी बन जाइए। और दोस्तों किस सर्किल के अंदर आप लोग फॉर्म अप्लाई करोगे एंड किस डिवीजन किस यूनिट के अंदर फॉर्म अप्लाई करना चाहते हो उसकी डिटेल्स यहां पर नोटिफिकेशन में इन्होंने साफ साफ दे रखी है। तो फाइनली दोस्तों यह एक शानदार भर्ती आई है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के अंदर, इसमें सभी कैंडिडेट्स फॉर्म अप्लाई कर सकता है। gds के लिए यहां पर बहुत बड़ी खुशखबरी है। जानकारी पसंद आई हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। इस भर्ती के रिलेटेड कोई भी सवाल है तो आप मुझसे सवाल कर सकते हो, आपके प्रश्न का जवाब मिलेगा। आप जो है इंस्टाग्राम पर बात कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।